वीनस SAGITTARIUS साइन पर ट्रांजिट कर रहे हैं in between 18th January to 12th of February 2024 तक। अब देखिए वीनस SAGITTARIUS साइन पर अकेले नहीं है, वीनस के साथ ऑलरेडी मर्क्यूरी एंड मार्स है SAGITTARIUS साइन पर। एंड क्योंकि देखिए Aries साइन पर इस वक्त जुपिटर है, तो डेफिनेटली जुपिटर का भी जो नाइन्थ एस्पेक्ट है वो SAGITTARIUS साइन पर पड़ रहा है। इसका मतलब कहीं ना कहीं Venus, Mars, Mercury and Jupiter एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है। तो आज के इस Video में मैं इस ट्रांजिट के वजह से आप लोगों के लाइफ में क्या-क्या इवेंट्स आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं एंड इन जनरल आप लोग क्या-क्या एनर्जी शिफ्ट्स देखेंगे, इसी के विषय में मैं पहले डिस्कस करूंगी, मतलब ट्रांजिट का एनालिसिस दूंगी और उसके बाद आप सभी लग्न वालों के लिए मैं प्रेडिक्शन दूंगी। याद रहे कि ये जो प्रेडिक्शन Video है ये जनरलाइज्ड प्रेडिक्शन Video है, तो इस Video को सिर्फ एज अ गाइडेंस आप लोग सुनिए और कोई भी पर्सनल या फिर professional serious decision इस Video के ऊपर बेस करके ना ले तो ही बेहतर है। इस Video का टाइम स्टैम्प इस Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर एंड कमेंट सेक्शन पर अवेलेबल है। और अगर आप लोग मेरे channel पर कोई भी नया व्यूअर है एंड अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड नोटिफिकेशन यानी बेल आइकन को प्लीज़ ऑन कर लीजिए ताकि जब भी कोई भी मैं नया Video बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच सके। तो चलिए आज के टॉपिक पर बात करना शुरू करते हैं। तो देखिए वीनस क्या है। Venus arts, media, creativity, spouse, love, romance, ये सबको रिप्रेजेंट करते हैं। साथ ही में मार्स जो है वो बहुत ही पैशन है। मार्स हमारा जो मतलब जो पावर है जहाँ पर हम लोग अपना एक्शन लेते हैं उन चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। Technical studies, logical studies and logic को कहाँ पर हम लोग अप्लाई करते हैं, हमारे ओवरऑल एक्शन को रिप्रेजेंट करता है। मर्क्यूरी वहीं पर हमारा कम्युनिकेशन है, आ, किस तरह से हम लोग आ, किसी एक पर्टिकुलर चीज़ को एनालाइज करते हैं। मर्क्यूरी जो है वो कारका ऑफ स्टडी है, तो पढ़ाई को भी मर्क्यूरी रिप्रेजेंट करता है। And naturally sign of Sagittarius जो है वो कालपुरुष कुंडली में नाइन्थ हाउस में फॉल करता है, जो एडुकेशन को रिप्रेजेंट करता है, हायर रिलीजन बिलीफ सिस्टम को रिप्रेजेंट करता है, uh, जो भी मान लो कि जो ऑप्टिमिज्म है, जो हमारा हैप्पीनेस है, उस चीज़ को भी रिप्रेजेंट करता है। फादर, गुरु, टीचर, मेंटर, प्रोफेसर्स को रिप्रेजेंट करता है। किसी भी प्रकार के कंसल्टिंग, एडवाइजिंग, गाइडिंग या फिर इंपोर्ट एक्सपोर्ट, ट्रैवल के साथ कनेक्टेड कोई भी काम को रिप्रेजेंट करता है। ओके, और भी काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो SAGITTARIUS साइन रिप्रेजेंट करता है। अभी क्योंकि जुपिटर का भी नाइन्थ दृष्टि है इस कंजंक्शन के ऊपर, तो डेफिनेटली जुपिटर जो है वो भी गुरु है, जस्ट लाइक वीनस। वीनस दैत्य गुरु है, जुपिटर जो है वो देवा गुरु है। तो जुपिटर भी जो है वो स्टडीज़ को भी रिप्रेजेंट करते हैं। जुपिटर जो है वो man Jupiter and man and Mercury दोनों ही मैनेजमेंट एंड अकाउंटेंसी को रिप्रेजेंट करता है, मनी मैनेजमेंट को रिप्रेजेंट करता है। वहीं पर वीनस जो है वो वेल्थ है, ठीक है। तो देखो ये जो एक ये जो एक कंजंक्शन है तो ये ऑलमोस्ट सभी प्रोफेशन वालों के लिए ये एक अच्छा टाइम लेके आने वाला है। ओके, ऑफ कोर्स आप लोगों के चार्ट का जो करंट महादशा लॉर्ड है, अंतर्दशा लॉर्ड है, पर्यंतरदशा लॉर्ड है, वो अगर पॉजिटिव रिजल्ट की तरफ इंडिकेशन दे रहा है और ये कंजंक्शन इस वक्त जो ट्रांजिट इस वक्त हो रहा है, तो ये huge luck, huge good good fortune आपकी लाइफ में लेके आएगा। वो पढ़ाई के लिए भी हो सकता है, अगर आप लोग पढ़ाई करते हो, अगर आप लोग जॉब में हो, बिजनेस में हो, तो वहाँ पर भी आप लोगों को बहुत अच्छा गुड लक मिलेगा, गुड फॉर्चून मिलेगा। कोई गुरु इस वक्त आप लोगों के लाइफ में आ सकता है। मान लो कि आप लोग ट्रैवल कर रहे हो और आ, कोई एक मेंटोर आपको मिल गया, कोई गुरु मिल गया, वो स्पिरिचुअल गुरु भी हो सकता है, वो आपका कोई एक प्रोफेसर हो सकता है अगर आप लोग एडुकेशनल फील्ड में हो, जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहा है, गाइडेंस प्रोवाइड कर रहा है, आपको प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, सही रास्ता दिखा रहे हैं। अगर आप लोग जॉब में हो तो वहाँ पर कोई मेंटोर आपको बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है, ठीक है। नाइन्थ हाउस देखो मैनेजर भी है, क्योंकि नाइन्थ हाउस जो है वो टेंथ हाउस के हिसाब से ट्वेल्थ पोजीशन में फॉल करता है। तो जो भी हमारे सेकंड एंड ट्वेल्थ पोजीशन पे होते हैं वो हमारा सपोर्ट सिस्टम है, क्योंकि वो हम लोगों को घेर के रखते हैं। ओके, तो जब हम लोग कहीं पर भी जॉब करते हैं तो हमारा जो सपोर्ट सिस्टम होता है सबसे पहले वो हमारा जो कोलीग होता है वो होता है, और न तो कोई हमारा अगर मैनेजर है तो वो होता है। अगर आप कोई हायर पोजीशन पे हो तो डेफिनेटली आपके अपर लेवल बॉसेस होते हैं, और जो आपके अंडर काम करते हैं सबॉर्डिनेट्स, वो आपके सपोर्ट सिस्टम है, क्योंकि आप कोई भी काम उन लोगों के सपोर्ट के बिना पूरी तरह से नहीं कर पाओगे, कहीं ना कहीं दिक्कत होगा अगर इन हाउसेस में कोई प्रॉब्लम है तो। तो इस वजह से ninth house and Sagittarius sign जो है वो ओवरऑल लक एंड फॉर्चून को रिप्रेजेंट करता है। तो ये जो टाइम है वो बहुत ही अच्छा है अगर आप लोग एडुकेशन में भी हो, अगर आप लोग बिजनेस करते हो, जॉब करते हो, कोई भी करियर में हो, बहुत ही अच्छा है। बट यहाँ पर एक चीज़ है कि देखो जब VENUS Transit कर रहे हैं SAGITTARIUS साइन पर, तो वो मूला नक्षत्र में ट्रांजिट कर रहे हैं, और मर्क्यूरी एंड मार्स जो है वो एक क्षत्रिय योगा बनाता है, क्योंकि देखो मार्स जो है वो फाइट को रिप्रेजेंट करता है एंड मर्क्यूरी जो है वो हमारा आ, है, मतलब नेचुरल जो कालपुरुष कुंडली है वहाँ पर Gemini साइन को रूल करते हैं, जो कि हमारे हाथ को, शोल्डर को रिप्रेजेंट करता है, क्विक मूवमेंट को रिप्रेजेंट करता है मर्क्यूरी। तो इस वजह से एक एक क्षत्रिय योगा तो एक क्रिएट होता है जब मार्स एंड मर्क्यूरी कंजंक्शन में होते हैं। अभी वीनस है तो ये एक पॉजिटिव योगा भी है, बट यहाँ पर क्या होगा कि आपका जो कम्युनिकेशन होगा वो बहुत ही ज़्यादा डिप्लोमेटिक होगा, येट बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड एंड बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा।
ठीक है, आप लोगों का जो रिलीजियस बिलीफ सिस्टम होगा वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एंड स्टबर्न होगा। ठीक है, मतलब आपका जो रिलीजियस बिलीफ सिस्टम है आप उससे थोड़ा सा भी इधर उधर नहीं होंगे। और क्योंकि देखो देखिए ये जो कॉम्बिनेशन बन रहा है वो SAGITTARIUS साइन पे हो रहा है, तो डेफिनेटली ये जो प्लैनेट्स है उनका जो सेवेंथ दृष्टि है वो Gemini साइन को भी इन्फ्लुएंस कर रहा है इस वक्त। तो यहाँ पर काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशंस आपके पास आ सकता है जो आपके फेवर में काम करेगा। बट अगर वो रिलीजियन बिलीफ सिस्टम हुआ या फिर मान लो कि कुछ आप सडनली, क्योंकि मूला नक्षत्र में वीनस है तो बहुत सारे डार्क सीक्रेट भी इस वक्त बाहर आ सकते हैं, जिसके ऊपर डिपेंड करके अगर आप लोगों ने अपने दिमाग को शांत नहीं रखा तो आर्ग्यूमेंट हो सकता है आपके लाइफ पार्टनर के साथ या फिर लव इंटरेस्ट के साथ। क्योंकि वीनस जब भी मूला नक्षत्र में जाते हैं ना, देखो मूला एक ऐसा नक्षत्र है जो कि केतु रूल करते हैं, ओके, और मूला का मतलब ही है बहुत ही डीप रूटेड इंफॉर्मेशन, ठीक है। तो इस वक्त आपका जो स्पाउस होगा, आपका जो पार्टनर होगा, और अगर वीनस आप लोगों के लिए भी आपका आत्माकार का है यानी आपका चरा सोल सिग्निफिकेटर है, तो इस वक्त क्या होगा कि आप लोग मान लो कि सिंगल हो, कोई पार्टनर ढूंढ रहे हो, तो आप लोग अपने पार्टनर के साथ तभी कनेक्ट हो पाओगे जब वो पार्टनर बहुत ही सीरियस टॉपिक पे आपके साथ बात कर रहे हैं, बहुत ही हायर लेवल टॉपिक पे बहुत ही लॉजिकली बात कर रहे हैं, इंटेलिजेंस शो कर रहे हैं, ऐसे पार्टनर की तरफ आप लोग अट्रैक्टेड होंगे और उनके साथ बात करने में आपको अच्छा लगेगा। उनके साथ वो इस टाइप के पार्टनर्स आप लोग अट्रैक्ट करने की कोशिश करेंगे। सिमिलरली अगर मान लो कि आपके हॉरोस्कोप में जो वीनस है वो मूला नक्षत्र में है और वीनस ना ही आपका लग्ना लॉर्ड है, ना ही लग्न नक्षत्र के रूलर है, ना ही वीनस आपके आत्माकार का है, तो, तो वहाँ पर क्या होगा कि वीनस आपके जो पार्टनर है, जो स्पाउस है, उन, उनको ही सिर्फ रिप्रेजेंट कर रहा है इस पर्टिकुलर सेक्शन में। तो तब क्या होगा कि आप लोगों का जो पार्टनर होगा, आप लोग देखेंगे कि सडनली ना वो लोग आ, मतलब आप लोग कुछ जोक कर रहे हो, कुछ उनको बता रहे हो तो जो थोड़ा मतलब सीरियस नहीं है, तो वो ना इरिटेट होंगे। उनको लगेगा कि आप इतना स्टूपिड टॉपिक पे क्यों बात कर रहे हो उनसे, ये तो नॉनसेंस है। तो क्या होगा कि ऐसे मतलब पैशन रहेगा बिकॉज मार्स है, मर्क्यूरी है, जुपिटर का जो दृष्टि है, जुपिटर का काम है कि किसी के भी, किसी भी प्लैनेट का जो क्वालिटी है उसको एम्पलीफाई करना, उसको बड़ा करना। तो डेफिनेटली यहाँ पर पैशन, रोमांस सब कुछ बढ़ेगा। आ, मतलब रिलेशनशिप के अंदर जो होप है, विशेष है, डिज़ायर है, वो बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो जाएगा इस वक्त। और यही रीज़न है कि आपका पार्टनर और नहीं तो आप आ, बहुत ही हायर लेवल पार्टनर आप लोग डिमांड करेंगे।
रोमांस भी होगा तो वो बहुत ही हाई लेवल पे होगा। ऐसा नहीं है कि वो मतलब सिर्फ जो अट्रैक्शन आएगा वो भी लाइक एक टर्म होता है ना कि सोलमेट, इस टाइप का कनेक्शंस इस वक्त आप लोग सर्च करने की कोशिश करेंगे। तो मतलब अगर बेसिक लेवल में हम लोग देखेंगे तो येस, वीनस जब तक मूला नक्षत्र में है, उसके बाद देखो पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में जाएगा वीनस, तो पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र जो है वो वॉर जोन को रिप्रेजेंट करता है, तो वहाँ पर वर्बल आर्ग्यूमेंट्स होने के चांसेस है। और जब तक मूला नक्षत्र में है तो वो मतलब फिर से आप लोग अपने रिलेशनशिप में अगर आप लोग खुश नहीं हो ना तो उसको आप लोग अपरूट करने की कोशिश करेंगे। आपको सडनली महसूस होगा कि अगर आप खुश नहीं हो तो आप इस पार्टनर के साथ नहीं रहोगे, तो सडनली आप और नहीं तो आपके पार्टनर क्या करेंगे इस वक्त, आइदर आप इश्यूज़ को रिजॉल्व करो और नहीं तो उस पार्टनरशिप से वो लोग बाहर आने की कोशिश करेंगे। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो मान लो कि पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में जैसे ही VENUS Transit करेंगे वो SAGITTARIUS साइन के अंदर ही होता है, ठीक है, तो उस वक्त क्या होगा कि वर्बल आर्ग्यूमेंट्स होंगे, क्योंकि नेचुरली पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र एंड उत्तराषाढ़ा नक्षत्र जो है वो वॉर जोन के साथ कनेक्टेड है। तो मतलब रिलेशनशिप में वही लोग बहुत ही आराम से रह पाएंगे जो लोग नेचुरली बहुत ज़्यादा डिवोटेड है, नेचुरली जो लोग बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंस शो करते हैं, ड्यूटीफुल है, कमिटेड है अपने रिलेशनशिप में, सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए ये टाइम बहुत अच्छा रहेगा। रैदर उनका जो कनेक्शन है वो बहुत ज़्यादा फ्लोरिश होगा। पर जो लोग मान लो कि like play boy play girl type के लोग हैं, तो ऐसे सिचुएशन में डेफिनेटली रिलेशनशिप्स ब्रेक होंगे। और वो ब्रेकअप्स इसीलिए होंगे, शायद आपको कोई सीक्रेट पता चला है, शायद आ, कुछ मतलब ऐसा आपको पता चला है जो आपको नहीं पता था एंड डेफिनेटली बुरा है। काफ़ी सारे सीक्रेट इन्फॉर्मेशन इस वक्त रिवील हो सकते हैं। एट द सेम टाइम अगर हम लोग एडुकेशन या फिर करियर के बारे में सोचें तो ये एक बहुत ही हाई लेवल ऑप्टिमिस्टिक टाइम है, बहुत ही अच्छा टाइम है। यहाँ पर अगर आप लोग कुछ नया क्रिएट करना चाहते हो डेफिनेटली बहुत ही अच्छा है। ओके, तो अभी हम लोग असेंडेंट वाइज प्रेडिक्शन पर चलते हैं। तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Aries यानी Mesh है तो ये जो वीनस आपके नाइन्थ हाउस पर ट्रांजिट कर रहे हैं। तो अगर आप लोगों ने इस Video का एनालिसिस पार्ट नहीं सुना है तो डेफिनेटली आप लोग सुने, वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है एंड काफ़ी कुछ मैंने डिटेल्स में वहाँ पर एक्सप्लेन किया है, तो यहाँ पर मैं शॉर्टली आप लोगों को बताऊँगी, ठीक है। तो देखिए, अगर वीनस आपके नाइन्थ हाउस पर इस वक्त ट्रांजिट कर रहे हैं तो डेफिनेटली क्या होगा कि अगर आप लोग एडुकेशन में हो या फिर किसी भी प्रकार के जॉब में आप लोग क्यों ना हो, यहाँ पर आप लोगों को सक्सेस मिलेगा, good luck and good fortune मिलेगा। But at the same time relationships में कुछ कुछ सीक्रेट इस वक्त बाहर आ सकते हैं। और ना तो क्या होगा कि इस वक्त आपका जो पार्टनर होगा वो बहुत ही ज़्यादा सीरियसनेस डिमांड करेंगे आपसे, बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल पर कमिट जो कमिटमेंट है वो डिमांड करेंगे। और अगर वीनस आपका आत्माकार का है तो सिमिलरली आप भी ये सब चीज़ें डिमांड करेंगे अपने पार्टनर से। अगर आपका पार्टनर या फिर आप हाई लेवल पर कम्युनिकेशन नहीं कर रहे हो, बहुत ही ज़्यादा सीरियस टॉपिक्स के ऊपर, लॉजिकल टॉपिक्स के लॉजिकल चीज़ें आप लोग डिस्कस नहीं कर रहे हो, तो यहाँ पर आपका पार्टनर और ना तो आप बहुत ज़्यादा इरिटेट महसूस करेंगे। अभी मैक्सिमम जो है वीनस क्योंकि स्पाउस को, पार्टनर को रिप्रेजेंट करता है, तो ये उनके लिए एप्लीकेबल है। बट अगर वीनस आपका आत्माकार का हुआ यानी चरा सोल सिग्निफिकेटर अगर हुआ तो ये सेम चीज़ आपके लिए भी एप्लीकेबल होता है। अगर आप अपने रिलेशनशिप में खुश नहीं हो या फिर कहीं ना कहीं आपका पार्टनर आपसे खुश नहीं है, तो ये एक टाइम हो सकता है जहाँ पर वर्बल आर्ग्यूमेंट्स होंगे और आपका पार्टनर इस वक्त अपने रिलेशनशिप को रिवैल्यूएट करेंगे। और हो सकता है अगर आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड, पर्यंतरदशा लॉर्ड अगर ब्रेकअप्स के तरफ इंडिकेशन दे रहा है तो ब्रेकअप हो सकता है। और ना तो आपका जो रिलेशनशिप है वो हायर लेवल पर लाइक जा सकता है। जैसे मान लो कि इससे पहले आप लोग पार्टनर्स नॉर्मल गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड थे, अभी क्या हो रहा है कि आप लोग उसको एक हाई लेवल पे ले रहे हो, यानी आप अपने फैमिली मेम्बर्स को बता रहे हो अपने पार्टनर के बारे में, कमिटेड होना चाहते हो आप लोग, तो ये सब हो सकता है। अभी ये डिपेंड करेगा आप लोगों के इंडिविजुअल चार्ट्स के ऊपर, बट डेफिनेटली इस वक्त आपका कम्युनिकेशन स्टाइल बहुत ही ज़्यादा डिप्लोमेटिक होगा, स्ट्रेट फॉरवर्ड होगा, येट थोड़ा बहुत अच्छा भी होगा क्योंकि वीनस का इन्फ्लुएंस है Gemini साइन के ऊपर। जो लोग इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में हो या फिर या फिर मान लो कि आप लोग किसी भी प्रकार के कंसल्टिंग बिजनेस में हो, उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है। एडवोकेट्स हो, बहुत अच्छा है, ठीक है। या फिर किसी भी प्रकार के बिजनेस के लिए, जॉब के लिए ये जो मतलब ये जो टाइम है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। अब मैं क्यों बोल रही हूँ ये सब आपको समझ में आएगा अगर आप लोग इस Video का ट्रांजिट पार्ट सुन, Transit Analysis पार्ट सुनेंगे, ओके। तो यस, क्योंकि SAGITTARIUS साइन हमारा high higher level belief system है, रिलीजियस बिलीफ सिस्टम है, तो डेफिनेटली इस वक्त आप लोग स्पिरिचुअल होंगे, but at the same time आपका जो स्पिरिचुअल बिलीफ सिस्टम होगा वो बहुत ही ज़्यादा रिजिड होगा, स्ट्रॉन्ग होगा, तो इसके वजह से कुछ कुछ वर्बल आर्ग्यूमेंट्स हो सकता है। तो कोशिश करें कि रिलीजन बिलीफ सिस्टम के ऊपर ज़्यादा वर्बल आर्ग्यूमेंट पे ना जाए और अपने पार्टनर की तरफ, अपने रिलेशनशिप में आप लोग बेहतर बनने की कोशिश कीजिए। बाकी करियर एंड एजुकेशन वाइज ये टाइम बहुत अच्छा है, ओके। तो आई होप कि आप लोगों को मेरे Video एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Taurus यानी Vrishabha है तो वीनस आप लोगों के लिए आपके फर्स्ट एंड सिक्स्थ हाउस के रूलर है। वीनस आपके एट्थ हाउस पर ट्रांजिट कर रहे हैं विथ मार्स एंड मर्क्यूरी, और यहाँ पर जुपिटर का भी एस्पेक्ट है, नाइन्थ दृष्टि है, ठीक है। तो देखिए इस Video का जो एनालिसिस पार्ट है, अगर आप लोगों ने नहीं सुना है तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगी कि इस Video का एनालिसिस पार्ट आप लोग डेफिनेटली सुनिए, क्योंकि वहाँ वहाँ पर काफ़ी कुछ मैंने डिटेल्स में एक्सप्लेन किया है जो कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है और यहाँ पर मैं बहुत ही शॉर्टकट वे में आप आप लोगों को बताऊंगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, क्योंकि वीनस आपके first house and sixth house के रूलर है, एट्थ हाउस पे जा रहे हैं, तो नॉट ओनली आपका आपके पर्सनल लाइफ में कुछ कुछ सडन ट्रांसफॉर्मेशन, सडन चेंजेस आएंगे, but at the same time क्योंकि वीनस आपके सिक्स्थ हाउस के रूलर है, वो आपके एट्थ हाउस पे ट्रांजिट कर रहे हैं, तो यहाँ पर एक जॉब चेंज हो सकता है। अभी ये जॉब चेंज मैक्सिमम पॉजिटिव होने के चांसेस है, बट अगर आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड, पर्यंतरदशा लॉर्ड अगर पॉजिटिव के जगह पर अगर, अगर नेगेटिव रिजल्ट की तरफ इंडिकेशन दे रहे हैं तो ये एक ले ऑफ हो सकता है, अदरवाइज फोर्सफुल जॉब चेंज हो सकता है। तो कुछ भी हो, यहाँ पर आपका जो जॉब चेंज होगा उस उसके उसके ऊपर ज़्यादा डिप्रेशन में जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जुपिटर का भी दृष्टि है एंड एंड वीनस खुद ही एक पॉजिटिव प्लैनेट है। तो यहाँ पर क्या होगा कि अगर जॉब चेंज हो भी रहा है तो आपको जॉब मिल भी जाएगा, आपको बस कोशिश करना पड़ेगा। और यहाँ पर अगर मान लीजिए कि देखिए एक विपरीत राजयोगा यहाँ पर बन रहा है, क्योंकि वीनस आपके सिक्स्थ हाउस के रूलर है, वो आपके नाइन्थ हाउस पे जा रहे हैं, आप आई मीन आपके एट्थ हाउस पे जा रहे हैं। तो इस विपरीत राजयोगा की वजह से क्या होगा कि जिन लोगों के जॉब चेंजेस नहीं हो रहे हैं, वहाँ पर क्या होगा कि मान लो कि कोई एनिमी है, वो आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा था, तो क्या होगा कि जब आप उस एनिमी को डिफीट मतलब उसका सामना करना शुरू करेंगे या फिर कोई ऑब्स्टिकल आ रहा है, कोई चैलेंज आया है, उसका आप जब सामना करना शुरू करेंगे तो धीरे धीरे जो रिजल्ट है वो आपके फेवर में ट्रांसफॉर्म होना शुरू हो जाएगा। और उस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के बाद आपको कुछ ना कुछ गेन्स, कुछ ना कुछ सक्सेस, कुछ ना कुछ एडवांटेजेस आपको मिलेंगे जो आप लोगों को पहले नहीं पता था कि इस सिचुएशन के बाद आपको ये सब आ, मिलने वाला है। तो ओवरऑल जो सिचुएशन है वो आपके फेवर में जाएगा। अभी अगर आप लोग generally occult and mystical knowledge के साथ कनेक्टेड हो या फिर इस टाइप के कोई एडुकेशन फील्ड में जाना चाहते हो तो अच्छा है। कोई भी प्रकार अगर आप लोग अकाउंटिंग का काम करते हो, आप लोग चार्टर्ड अकाउंटेंट हो या फिर नेचुरली आप लोग मनी मैनेजर्स हो, फाइनेंशियल एडवाइजर्स हो, टैक्स मैनेजमेंट का काम करते हैं या फिर गवर्नमेंट के अंदर ही कोई आप लोग काम करते हो, या फिर कोई भी आप लोग cyber crime, cyber security, computer science, tech या फिर आप लोग आर्किटेक्ट्स, आई मीन आर्किटेक्ट नहीं, क्या बोलते हैं उसको, आर्कियोलॉजिस्ट हो, ठीक है, हिस्टोरियंस हो, जियोलॉ जियोलॉजी या फिर माइनिंग फील्ड में काम करते हो, डायमंड फील्ड या फिर मेटल इंडस्ट्री में आप लोग काम करते हो, oil and gas petroleum industry में काम करते हो, एडवोकेट्स हो, बहुत ही अच्छा टाइम है आप लोगों के लिए। अगर आप लोग बैंकिंग सेक्टर में भी काम करते हो या फिर मैनेजमेंट में हो आप लोग, तो भी बहुत ही अच्छा टाइम है आप लोगों के लिए। इस टाइप के स्टडीज़ में अगर आप लोग जाना चाहते हो वहाँ पर भी आपको सक्सेस मिलेगा। यहाँ पर सडनली कोई गुरु, कोई मेंटर आपको मिल सकता है जो आपको किसी भी प्रकार के नेगेटिव सिचुएशन से आपको बचा सकता है। ओके और वो सडनली होगा क्योंकि ये एट्थ हाउस है तो जो भी चीज़ें इस वक्त होंगे वो सडन इवेंट्स होंगे। आ, ये ऐसा भी एक टाइम हो सकता है जहाँ पर मान लो कि बहुत टाइम पहले आप लोगों ने किसी जगह पे इन्वेस्ट करके रखा था, सडनली उसका रिटर्न अभी आपको मिल रहा है, तो ये सब चीज़ें इस वक्त आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ हो सकता है कि देखिए रिलेशनशिप में क्योंकि वीनस जब SAGITTARIUS में ट्रांजिट कर रहे हैं तो वो मूला नक्षत्र में ट्रांजिट करेंगे। ओके, तो और एट्थ हाउस जो है वो सीक्रेट इन्फॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करता है, डार्क मतलब हिडन इन्फॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करता है। तो अगर आप लोग सिंगल हो तो हो सकता है कि कोई सीक्रेटिव लव अफेयर इस वक्त बन सकता है। और जिन लोगों के चार्ट में वीनस एफ्लिक्टेड है और करेंटली एक ब्रेकअप होने के चांसेस है, ये सब दिख रहा है, ऐसे सिचुएशन में हो सकता है कि बहुत ही कोई डार्क कोई सीक्रेट इन्फॉर्मेशन इस वक्त रिवील हो सकता है जिसकी वजह से आपके पार्टनर के साथ आपका ब्रेकअप हो सकता है। और नहीं तो इस वक्त आपका पार्टनर क्या करेगा, उनको ना हायर लेवल कमिटमेंट चाहिए होगा आपसे। अगर आप नहीं दे सकते हो तो वो अपने रिलेशनशिप को रिवैल्यूएट करेंगे, इसके वजह से प्रॉब्लम्स आर्ग्यूमेंट्स होंगे। तो आपको बहुत ही केयरफुली काम करना है। अगर पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं बहुत ही केयरफुली आपको इन्वेस्ट करना है। ओके, तो आई होप कि आप लोगों को मेरे वीडियो एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Gemini यानी मिथुन है तो वीनस आपके सेवेंथ हाउस SAGITTARIUS साइन पर ट्रांजिट कर रहे हैं with Mars and Mercury and Jupiter का एस्पेक्ट है। तो सबसे पहले आ, मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि अगर इस वीडियो का Transit Analysis पार्ट आप लोगों ने नहीं सुना है तो प्लीज़ उसको सुन लीजिए एंड उसके बाद इस प्रेडिक्शन को आप लोग देखिए तो आपको काफ़ी अच्छा क्लैरिटी मिलेगा। यहाँ पर मैं बहुत ही शॉर्टकट में बताऊँगी, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए कि अगर आप लोग बिज़नेस करते हैं तो बिज़नेस में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आएगा। अगर कोई भी आप लोग नया इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या फिर कुछ भी नया आप लोग बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं, प्लानिंग कर रहे हैं, तो ये एक बहुत ही अच्छा टाइम है। यहाँ पर आप लोगों को Transit Analysis के हिसाब से ट्रांजिट वाइज आपको सक्सेस मिलेगा। और यहाँ पर एक ब्यूटीफुल एक बहुत ही अच्छा पार्टनरशिप यहाँ पर बिजनेस में हो सकता है। ये एक बिजनेस कोलाबोरेशन भी हो सकता है, ठीक है। और मान लीजिए कि अगर आप लोग बिजनेस नहीं भी करते हो तो यहाँ पर क्या होगा कि जॉब में ये उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होगा, क्योंकि सेवेंथ हाउस में ये देखो तभी जॉब स्पेस में ये तभी इफेक्टेड इफेक्टेड होगा जब आप कोई सेल्स में काम करते हो या फिर आप लोग पब्लिक फिगर हो, आप लोग मीडिया पर्सनालिटी हो, ठीक है। आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ता है, मीटिंग्स करना पड़ता है बहुत सारे अलग अलग लोगों के साथ। सिर्फ उसी केस में ये जो सेवेंथ हाउस में ये जो पॉजिटिव ये जो कंजंक्शन हुआ है ये तभी आपको अच्छा यानी पॉजिटिव रिजल्ट देगा। अदरवाइज अगर आपका प्रमोशन होने का पूरा पूरा अगर चांसेस है, आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड, पर्यंतदशा लॉर्ड अगर इस वक्त करेंटली प्रमोशन होगा, इस टाइप का कोई भी इंडिकेशन दे रहा है, तब जाके ये ट्रांजिट बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होगा आप लोगों के लिए।
अदरवाइज़ देखिए अगर आप लोग सिंगल है तो इस वक्त कोई नया लव रिलेशनशिप आ सकता है। और आ, आ, अगर आप लोग ऑलरेडी किसी रिलेशनशिप में हो तो यहाँ पर क्या होगा देखिए, अगर आप लोग बहुत ही ज़्यादा अपने पार्टनर की तरफ डिवोटेड हो, आपका पार्टनर भी काफ़ी अच्छा मतलब है, आपके तरफ डिवोटेड है, लॉयल है, तो मान लीजिए कि आप लोग पहले गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड थे, तो अभी क्या करेंगे आप लोग उसका हायर लेवल पे जाने की कोशिश करेंगे, यानी अपने फैमिली मेम्बर्स को बताने की कोशिश करेंगे, शादी में कन्वर्ट हो, मतलब एक नॉर्मल रिलेशनशिप से आप लोग शादी करने के बारे में सोचेंगे, उसको परमानेंट करने के बारे में सोचेंगे, तो एक हाई लेवल कमिटमेंट यहाँ पर आ सकता है। But on the other hand क्या होगा कि मान लीजिए कि आप और न तो आपके पार्टनर किसी, मतलब ये आपके लिए तभी एप्लीकेबल होगा जब आपका वीनस आत्माकार का है, यानी चरा सोल सिग्निफिकेटर है, सिर्फ तभी आप लोगों के लिए एप्लीकेबल होगा। अदरवाइज क्योंकि वीनस SAGITTARIUS साइन पर मूला नक्षत्र में ट्रांजिट कर रहे हैं, तो मूला देखो केतु के द्वारा रूल्ड एक नक्षत्र है एंड मूला जो है वो डीप डीप रूटेड चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है और सडन अपरूटमेंट को भी रिप्रेजेंट करता है मूला नक्षत्र, ओके, क्योंकि इसका जो नेचर है वो बहुत ही ज़्यादा उग्र नेचर है। तो यहाँ पर अगर मान लो कि आपके साथ आपके पार्टनर का काफ़ी दिनों से कुछ अनबन चल रहा है, आपका पार्टनर चाहता है कि आप आ, उनको हाई लेवल पर कमिट कमिटमेंट दे और कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से या फिर किसी अलग रीज़न की वजह से आप लोग नहीं दे रहे हो, तो यहाँ पर आपका पार्टनर सडनली इस रिलेशनशिप को ब्रेकअप कर सकता है, क्योंकि वो अपने रिलेशनशिप को रिवैल्यूएट करेंगे कि क्या वो आपके साथ खुश है कि नहीं। अगर वो खुश नहीं है तो उनके पास कोई रीज़न नहीं रहेगा आपके पास रहने के लिए, क्योंकि उनको लगेगा कि अगर आप हाई लेवल पे कमिटेड नहीं हो सकते हो तो वो भी नहीं रहेंगे। तो ये सिमिलर चीज़ आप लोगों के लिए तभी एप्लीकेबल होगा जब वीनस आपका आत्माकार का होगा, यानी आपके हॉरोस्कोप में राहु एंड केतु को छोड़कर अगर वीनस का डिग्री सबसे ज़्यादा हाईएस्ट है तो वीनस फिर आपका आत्माकार का हो गया, आई मीन चरा आत्माकार का हो गया, क्योंकि हर किसी के लिए स्थिर आत्माकार का सन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो सकता है कि मान लो कि क्योंकि सेवेंथ हाउस में हो रहा है, तो अगर आपका कोई पहले से ही कोई बिजनेस पार्टनर है तो ये सिमिलर चीज़ें, मान लो कि आपके बिजनेस पार्टनर के साथ प्रॉब्लम हो रहा है तो वहाँ पर भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो आपको ये सिचुएशन को बहुत ही केयरफुली हैंडल करना है। अदरवाइज़ अगर केयरफुली हैंडल कर सकते हैं तो ये बहुत ही पॉजिटिव है, ठीक है, बहुत ही पॉजिटिव ट्रांजिट है, आपको हेल्प करेगा सब चीज़ों में। तो आई होप कि आप लोगों को मेरे Video एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर Video अच्छा लगा तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लगना यानी असेंडेंट Cancer यानी Karkat है तो देखिए वीनस आप लोगों के लिए आपके फोर्थ हाउस एंड आप लोगों के लिए आपके इलेवेंथ हाउस के रूलर है। वीनस आपके सिक्स्थ हाउस SAGITTARIUS साइन पर मार्स एंड मर्क्यूरी के साथ ट्रांजिट कर रहे हैं, जुपिटर का भी एस्पेक्ट है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले ये चीज़ होगा कि क्योंकि वीनस आपके इलेवेंथ हाउस के रूलर है, वो सिक्स्थ हाउस पर है, तो आ, तो कोई भी चीज़ आपको चाहिए होगा, कोई भी चीज़ आप लोग अपने daily work life, daily work routine में पाना चाहते हो, तो शुरू में कुछ कुछ ऑब्स्टिकल्स आएंगे, कुछ ब्रेक्स आ सकते हैं, बट क्योंकि जुपिटर जो कि सिक्स्थ हाउस के रूलर है, उनका दृष्टि है सिक्स्थ हाउस पे, तो वो इस वक्त वीनस को प्रोटेक्शन देने की कोशिश करेंगे, उनके सिक्स्थ हाउस को प्रोटेक्शन देने की कोशिश करेंगे। तो इस वक्त जो भी ऑब्स्टिकल्स आएंगे वो मेजर लेवल पे नहीं आएंगे, वो छोटे मोटे ऑब्स्टिकल्स होंगे जिसको आप लोग ईजिली ओवरकम कर सकते हो और उसको ओवरकम करने के बाद आपको सक्सेस मिलेगा। अगर आप लोग फाइटर्स हो नेचुरली, मान लो कि आप लोग पुलिस में हो, आर्मी में हो, आप लोग डिफेंस सिस्टम में हो, किसी भी प्रकार के, आप लोग सिक्योरिटी सिस्टम के साथ कनेक्टेड हो, आप लोग किसी तरह से मान लो कि एनजीओज़ में काम करते हो, आप लोग नेचुरली जो है वो डॉक्टर्स हो, एडवोकेट्स हो, मतलब आप किसी को सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हो, आप सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो, किसी को बचा रहे हो, ऐसे केसेस में ये ट्रांजिट जो है वो मेजर मतलब बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट क्रिएट करेगा। क्योंकि देखो मर्क्यूरी एंड मार्स जो है वो क्षत्रिय योगा बनाता है, तो इस वजह से क्योंकि वो ये मतलब वीनस के साथ ये दोनों भी कनेक्टेड है, कंजंक्ट है एक ही हाउस में, एंड जुपिटर का भी दृष्टि पड़ रहा है, तो ऐसे केसेस में क्या होगा कि लोग आपके पास आएंगे, आप बहुत ही अच्छा सर्विस प्रोवाइड कर पाएंगे, जिसके वजह से आपका आपके daily work life, daily work routine में जो कि सिक्स्थ हाउस रिप्रेजेंट करता है, ऐसे जगह पे आपका नेम फेम रिकग्निशन जो है वो इंक्रीज करेगा। तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव होगा। और मान लो कि मतलब हेल्थ वाइज इससे पहले आप लोग बहुत ही ज़्यादा वीक थे, तो इस वक्त हेल्थ में भी इम्प्रूवमेंट आएगा। और मान लीजिए कि आपके आपकी माँ या फिर आपके फैमिली मेम्बर्स में अगर कोई बीमार थे तो उनके हेल्थ में भी कुछ कुछ पॉजिटिव चेंजेस इस वक्त आ सकता है। क्यों? क्योंकि वीनस आपके फोर्थ हाउस के रूलर है जो कि सिक्स्थ हाउस पे है। अभी अगर मान लो कि आपके माँ का या फिर आपके चार्ट में ऐसा इंडिकेशन है कि आपके फैमिली में किसी को कुछ प्रॉब्लम होगा हेल्थ वाइज, तो इस वक्त वो भी होने के चांसेस है, बट मुझे नहीं लगता है कि वो उतना ज़्यादा प्रोमिनेंट होगा, बिकॉज यहाँ पर जुपिटर जो है, जुपिटर का पॉजिटिव इन्फ्लुएंस है, तो जो भी कुछ होगा वो छोटा मोटा होने के चांसेस है, क्योंकि जुपिटर एक बेनिफिक प्लैनेट है, वीनस भी एक बहुत ही बेनिफिक प्लैनेट है, ठीक है। तो वो दोनों प्रोटेक्ट करने की कोशिश करेंगे आपको।
तो मेजरली uh, देखो यही सिचुएशन है। अभी अगर वीनस क्योंकि नेचुरली रिलेशनशिप के कारका है तो यहाँ पर रिलेशनशिप्स में कुछ कुछ प्रॉब्लम्स डेफिनेटली होंगे। आपका आप अगर अपने पार्टनर को कमिटमेंट नहीं देंगे, अगर आपका पार्टनर आपसे खुश नहीं है, रिलेशनशिप में काफ़ी दिनों से प्रॉब्लम चल रहा है ऑलरेडी, तो क्योंकि वीनस SAGITTARIUS साइन पर मूला नक्षत्र में ट्रांजिट करेंगे शुरू में, तो मूला का मतलब है देखो अपरूट करना, डीप रूटेड इन्फॉर्मेशन इस वक्त निकल के आएंगे, कम्युनिकेशन बहुत ही डीपली होगा, और अगर वहाँ पर कोई प्रोमिनेंट सोल्यूशन नहीं निकला तो आपका पार्टनर अपने अपने एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप को आपके साथ जो है वो रिवैल्यूएट करेंगे, और अगर उनको अच्छा नहीं लग रहा है, वो सेटिस्फाइड नहीं है, तो मतलब ब्रेकअप होने के चांसेस है। और अगर मान लीजिए कि आ, मतलब आप दोनों ही एक दूसरे की तरफ बहुत ज़्यादा डिवोटेड हो, कमिटमेंट पाना चाहते हो, बट कोई कोई ना कोई हमेशा कोई ना कोई हर्डल आता है जहाँ पर आप लोग मान लीजिए कि आपके फैमिली मेम्बर्स नहीं मानते हैं, कुछ कुछ प्रॉब्लम है, तो यहाँ पर एक ऐसा टाइम है जहाँ पर आप लोग आइदर प्रॉब्लम का सामना करके, आर्ग्यूमेंट करके भी अपने रिलेशनशिप को एक स्टेबिलिटी देंगे, एक हाई लेवल पे लेके जाएंगे, और नहीं तो कहीं ना कहीं एक सोल्यूशन निकल के आएगा जो कि बहुत ही ज़्यादा आपके रिलेशनशिप को बचा के रखेगा और उसको हाई लेवल पे ले लेके जाएगा। क्योंकि SAGITTARIUS साइन जो है एक बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक साइन है। नेचुरल कालपुरुष कुंडली में SAGITTARIUS साइन जो है वो नाइन्थ हाउस में फॉल करता है, तो डेफिनेटली SAGITTARIUS साइन के साथ एक होप, एक हाई लेवल होप, एक एक गुड लक कनेक्टेड होता है। एक सोल्यूशन मेकर जो है वो, एक सोल्यूशन मेकिंग एबिलिटी जो है वो SAGITTARIUS साइन में होता है, ठीक है। तो तो ये डिपेंड करेगा आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड, पर्यंतरदशा लॉर्ड किस टाइप के रिजल्ट की तरफ इंडिकेशन दे रहे हैं, उस चीज़ के ऊपर डिपेंड करके ये आपको आ, मतलब देखो कुछ ना कुछ पॉजिटिव रिजल्ट आपको ज़रूर मिलेगा, बट कितना पॉजिटिव और कितना नेगेटिव आपके लाइफ में होगा वो डिपेंड करेगा आपके चार्ट के ऊपर, ओके। तो आई होप कि आप लोगों को मेरे वीडियो एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट LEO यानी Singh है तो वीनस आपके फिफ्थ हाउस SAGITTARIUS साइन पर ट्रांजिट कर रहे हैं विथ मार्स एंड मर्क्यूरी। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, और डेफिनेटली जुपिटर का भी एस्पेक्ट है, तो यहाँ पर पढ़ाई के लिए बहुत ही अच्छा टाइम है। अगर आप लोग खुद स्टूडेंट हो या फिर आपका बच्चा इस वक्त पढ़ाई कर रहा है तो उनके लिए बहुत ही अच्छा टाइम है। पढ़ाई में कोई ना कोई अचीवमेंट इस वक्त मिलने के चांसेस है। स्पेसिफिकली अगर आप लोग कोई एग्जामिनेशन दे रहे हो तो उसमें अच्छे मार्क्स आने के चांसेस है ट्रांजिट वाइज, ओके। अभी मान लो कि आप लोग फिफ्थ हाउस के साथ कनेक्टेड कोई काम करते हो, जनरली ये जो मतलब ट्रांजिट है, ये जो मतलब प्लानिटरी, ये जो इन्फ्लुएंस है एक दूसरे के तरफ, आप लोग नो मैटर के किसी भी प्रकार के क्यों ना प्रोफेशन में हो, ये आपको definitely good luck good fortune देगा इस वक्त। बट uh, स्टिल अगर फिर भी आप लोग कोई अकाउंटिंग का काम करते हो, फाइनेंस मैनेजमेंट का काम करते हो, या फिर आप लोग टेक्निकल इंफॉर्मेशन के साथ कनेक्टेड हो, किसी भी प्रकार के कंसल्टिंग, एडवाइजिंग या फिर टीचिंग प्रोफेशन के साथ कनेक्टेड हो, तो इन केसेस में और भी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट इस वक्त आपको मिलेगा। अदरवाइज़ किसी भी प्रोफेशन में हो, ये आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा। अगर आप लोग पॉलिटिक्स में हो तो यहाँ पर आपको थोड़ा केयरफुली कम्युनिकेट करना चाहिए और जो आप प्रॉमिस करके फुलफिल नहीं कर सकते हो वो आप लोग मत कीजिए तो ही बेहतर है। अभी देखो, क्योंकि फिफ्थ हाउस जो है वो स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट को रिप्रेजेंट करता है या फिर किसी और के बिजनेस में आप लोग जब पैसा इन्वेस्ट करते हो उसको रिप्रेजेंट करता है। तो देखो ट्रांजिट वाइज ये एक अच्छा टाइम है, बट स्टिल क्योंकि ये एक जनरलाइज प्रेडिक्शन Video है तो कहीं पर भी आप लोग पैसा इन्वेस्ट करने से पहले थोड़ा सोच समझ करके तभी इन्वेस्ट कीजिए तो बेहतर है। और फिफ्थ हाउस हमारा रोमांस है, ठीक है, तो यहाँ पर देखो क्या हो सकता है, क्रिएटिविटी है, तो अगर आर्ट्स, मीडिया, क्रिएटिविटी इंडस्ट्री में काम करते हो बहुत अच्छा पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा। बट अगर रोमांस में क्या होगा, दो टाइप के रिजल्ट इस वक्त आपको दिखाई देंगे। क्योंकि वीनस SAGITTARIUS साइन पर मूला नक्षत्र में ट्रांजिट करेंगे तो आइदर अगर मान लो कि आपके पार्टनर या फिर आप आपका पार्टनर या फिर आप आपके पार्टनर के साथ खुश नहीं हो तो इस वक्त आर्ग्यूमेंट्स होंगे, बहुत सारे डीप रूटेड कम्युनि बहुत ही डीप एक कम्युनिकेशन होगा। अगर कोई सॉल्यूशन निकल के आया, अगर आपने कमिटमेंट दिया अपने पार्टनर को हाई लेवल पे, तभी जाके वो रिलेशनशिप बचने के चांसेस है। अदरवाइज क्या होगा कि वो रिलेशनशिप ब्रेकअप होने के चांसेस है, एज सिंपल एज दैट। यहाँ पर अगर मान लो कि काफ़ी टाइम से आप लोग कमिटेड होना चाहते हो बट कोई ना कोई प्रॉब्लम्स था, हर्डल्स था, तो इस वक्त एक अच्छा सोल्यूशन निकल के आएगा। तो इस हिसाब से ये एक पॉजिटिव कनेक्शन है, ये, ये एक पॉजिटिव टाइम हो सकता है। बट अगर आप लोगों में से कोई भी प्ले गर्ल, प्ले, प्ले बॉय हो, आप लोग सिर्फ मज़े के लिए थे, अभी कमिटमेंट नहीं देना चाहते हो, डेफिनेटली इस वक्त ब्रेकअप होगा। आ, तो ऐसा सिचुएशन को आप लोग इस वक्त अवॉइड नहीं कर पाएंगे, आई डोंट थिंक सो। तो जनरली यही है। आई होप कि आप लोगों को मेरे Video एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर Video अच्छा लगा तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Virgo यानी कन्या है तो वी, वीनस आपके फोर्थ हाउस SAGITTARIUS साइन पर ट्रांजिट कर रहे हैं विथ मार्स एंड मर्क्यूरी। तो देखिए यहाँ पर फैमिली और डेफिनेटली जुपिटर का भी दृष्टि है फोर्थ हाउस के ऊपर। तो अगर आप लोग home, land, real estate, car, hotel, resort, restaurant या फिर मान लो कि पेन गेस्ट, ब्रोकरी, इस सब का, इस सब के साथ कनेक्टेड कोई भी बिजनेस के साथ या फिर काम के साथ कनेक्टेड हो, काफ़ी अच्छा इस वक्त टाइम होगा आप लोगों के लिए। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आप लोग वर्क फ्रॉम होम करते हो, फ्रीलांसर हो, कोई खुद से कोई बिजनेस करते हो या फिर किसी भी प्रकार के जॉब के लिए ये टाइम अच्छा है। ओके, वर्क स्पेस में आप अगर आप लोग बहुत ही अच्छा काम करेंगे तो डेफिनेटली आपका काम, आपको वर्क रिकॉग्निशन मिलने के चांसेस है। अगर आ, किसी तरह से आपका प्रमोशन होने के चांसेस है, मान लो कि आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड, पर्यंतरदशा लॉर्ड प्रमोशन होगा, इस चीज़ की तरफ इंडिकेशन दे रहे हैं, तो डेफिनेटली प्रमोशन भी होने के चांसेस है। अदरवाइज एक अच्छा वर्क रिकॉग्निशन इस वक्त आपको मिल सकता है। आपके आपके मैनेजर्स, आपके higher level bosses and authorities आपको इस वक्त अप्रेजल देंगे, ठीक है। आ, घर के अंदर भी अगर आपको कोई रेनोवेशन करना है या फिर कोई घर खरीदना है एसेट परचेज के लिए, ये, ये एक अच्छा टाइम है। हाउएवर क्योंकि ये एक जनरलाइज प्रेडिक्शन Video है तो कुछ भी कहीं पर भी पैसा इन्वेस्ट करने से पहले डेफिनेटली उस चीज़ के बारे में प्रॉपरली सोच लीजिए, समझ लीजिए, प्रॉपर इन्फॉर्मेशन गैदर कीजिए, उसके बाद ही काम कीजिए। अभी फोर्थ हाउस क्योंकि पॉलिटिक्स के साथ कनेक्टेड है, तो अगर आप लोग इस वक्त आपका स्पीच नेचुरली बहुत ज़्यादा डिप्लोमेटिक होगा तो ये एक अच्छी बात है। बट फिर भी मैं रिकमेंड करूँगी कि अगर आप लोग मतलब ओवरली प्रॉमिस मत कीजिए और जो भी बात करना है बहुत ही सोच समझ करके करें तो ही बेहतर है। अदरवाइज़ ये आपके माँ के साथ आपका रिलेशनशिप, आपके घर के अंदर का रिलेशनशिप इस वक्त पॉजिटिव मतलब अच्छा होने के चांसेस है। मान लो कि इससे पहले आपके घर में कुछ प्रॉब्लम चल रहा था किसी भी चीज़ को लेकर, या फिर आपके घर वाले आप कुछ करना चाहते हो सपोर्ट नहीं दे रहे थे, तो यहाँ, यहाँ पर ये सब जो प्रॉब्लम हो रहा था वो सॉल्व होने के चांसेस है। अगर आप लोग इंटीरियर होम डेकोरेशन के साथ कनेक्टेड हो, इवेंट प्लानर्स हो, तो भी काफ़ी अच्छा इस वक्त आपको क्लाइंट सपोर्ट मिलेगा और आपके काम को लोग रिकॉग्नाइज करेंगे। अभी स्पाउस के साथ आपके घर में अगर कोई प्रॉब्लम चल रहा था तो उसमें भी आपको पॉजिटिव चीज़ें दिखाई देंगे। हाउएवर देखो एक चीज़ होगा कि अगर आपका पार्टनर के साथ आपका कनेक्शन काफ़ी दिनों से ख़राब चल रहा है तो ये एक टाइम हो सकता है जहाँ पर आपका पार्टनर ब्रेकअप कर देगा आपके साथ, और, और आप ब्रेकअप तभी करेंगे जब आपका वीनस आत्मकार का है, यानी चरा soul significator. Otherwise maximum chances है कि अगर मान लो कि बहुत टाइम से आपका पार्टनर आपको हायर लेवल पे कमिटमेंट चाह रहा है, मान लो कि इस वक्त आप लोग नॉर्मल रिलेशनशिप में हो बट आपका पार्टनर आपसे शादी करना चाहता है, चाहते हैं, तो अगर किसी तरह से आप लोग वो नहीं दे सकते हो या फिर कुछ और रीज़न के वजह से कुछ आप लोगों में अनबन चल रहा है, तो क्योंकि वीनस देखो SAGITTARIUS साइन पर मूला नक्षत्र में ट्रांजिट करेंगे, तो मूला एक ऐसा नक्षत्र है जो कि केतु रूल करता है, तो वो अपरूटमेंट को रिप्रेजेंट करता है। ओके, तो यहाँ पर आ, मतलब अगर आपका पार्टनर खुश है आपके साथ तो बहुत ज़्यादा आपके तरफ डिवोटेड हो जाएंगे, और नहीं तो मतलब रिलेशनशिप और भी ज़्यादा रूटेड होगा, गहरा होगा, और अगर मतलब उल्टा हुआ उससे तो वो रिलेशनशिप टूटने के चांसेस है।
ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Libra यानी तुला है तो वीनस आप लोगों के लिए आपके थर्ड हाउस SAGITTARIUS साइन पर ट्रांजिट कर रहे हैं with Mars and Mercury. Obviously Jupiter का भी एस्पेक्ट आपके थर्ड हाउस SAGITTARIUS साइन पर है। तो देखिए यहाँ पर क्या होगा कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपका जो कम्युनिकेशन होगा वो बहुत ही ज़्यादा डिप्लोमेटिक होगा, बट बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, जै, जैसे कि आप लोग किसी और के ऊपर आ, मतलब कमांड कर सकते हो, डिप्लोमेटिकली सही बट कमांड कर रहे हो, स्ट्रांगली किसी के साथ अपना कुछ ओपिनियन शेयर कर रहे हो। और आ, मान लीजिए कि आप लोग अगर टीचर्स हैं या फिर आप लोग सेल्स में काम करते हैं, डिजिटल मार्केटिंग में काम करते हैं, आप लोग आर्ट्स मीडिया के साथ क्रिएटिविटी के साथ कनेक्टेड कोई काम करते हैं, आप लोग सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स है, तो डेफिनेटली यहाँ पर आप लोगों को काफ़ी अच्छा सक्सेस मिलेगा। आप लोग अगर अपने कम्युनिकेशन को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो अपने करियर में, अपने प्रोफेशन में, तो वो भी बहुत मतलब तब भी ये बहुत ही अच्छा टाइम होगा आप लोगों के लिए। फॉर एग्जांपल्स कि आप लोग कंसल्टेंट हो, आप लोग एडवाइज़र्स हो, आप लोग लॉयर्स हो, तो डेफिनेटली आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा टाइम है। आप लोग अपने एनिमीज़ को डिफीट कर सकते हो इस वक्त अपने कम्युनिकेशन से, अपने लॉजिक से, क्योंकि मार्स यहाँ पर लॉजिक को रिप्रेजेंट करता है। मार्स एक्चुअली लॉजिक है, मर्क्यूरी हमारा कम्युनिकेशन है, वीनस जो है वो एक क्रिएटिव स्टाइल होता है, वीनस एक्चुअली डिप्लोमेसी को भी रिप्रेजेंट करता है। ओके, तो ये एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन है आपके थर्ड हाउस ऑफ कम्युनिकेशन में, तो बहुत ही अच्छे से इस वक्त आपको सपोर्ट मिलेगा। एट द सेम टाइम अगर आप लोग पढ़ाई करते हो या फिर कोई भी आप लोग टेक्निकल क्रिएटिव आप लोग कोई स्किल सीखना चाहते हो, बहुत ही अच्छा टाइम है, क्योंकि नॉट ओनली थर्ड हाउस हमारे स्किल को रिप्रेजेंट करता है, बट क्योंकि ये तीनों प्लैनेट का जो दृष्टि है वो ninth house of higher learning पे पड़ रहा है, तो डेफिनेटली आप लोग पढ़ाई करोगे तो भी बहुत ही अच्छा टाइम है। तो देखो बोथ प्रोफेशन एंड एजुकेशन के लिए ये टाइम आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है। हाउएवर देखो अगर आपके पार्टनर के साथ आपका कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप लोग ऑलरेडी एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा लॉयल हो, डिवोटेड हो, तो यहाँ पर आपका जो कम्युनिकेशन होगा वो बहुत ही डीप लेवल पे होगा। लाइक आप लोग काफ़ी अपने रिलेशनशिप को और ज़्यादा हायर लेवल पे ले जाने की कोशिश करेंगे, आप लोगों का रिलेशनशिप और भी ज़्यादा डीप रूटेड होगा, रिलेशनशिप के अंदर लव, पैशन, रोमांस और ज़्यादा बढ़ेगा, बट वो मैच्योर होगा। हाउएवर अगर मान लो कि आपके साथ आपके पार्टनर का उतना अच्छा बॉन्डिंग नहीं है, काफ़ी दिनों से प्रॉब्लम चल रहा है, स्पेसिफिकली आपका पार्टनर आपको कमिटेड होने के लिए बोल रहे हैं बट आप लोग नहीं हो पा रहे हो ड्यू टू सम रीज़न, तो यहाँ पर क्या होगा कि आपका पार्टनर इस वक्त इस रिलेशनशिप को ब्रेकअप करने की कोशिश करेंगे।
क्यों? क्योंकि आ, देखो SAGITTARIUS साइन पर मूला नक्षत्र में VENUS Transit करेंगे शुरू में, ठीक है। तो इधर क्या होगा, मूला नक्षत्र केतु द्वारा रूल्ड एक नक्षत्र है, तो केतु डिटैचमेंट को रिप्रेजेंट करता है एंड मूला नक्षत्र इटसेल्फ मतलब एक उग्र नक्षत्र है जो कि डिटैचमेंट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो इस वजह से क्या होगा कि अगर कोई प्रोमिनेंट सोल्यूशन नहीं निकला इवन आफ्टर कम्युनिकेशन, तो वो रिलेशनशिप मुझे नहीं लगता है कि वो लास्ट करेगा, और नहीं तो एटलीस्ट अगर नहीं टूटा तो भी झगड़े बहुत ज़्यादा होंगे, बिकॉज मूला नक्षत्र के बाद वीनस जो है वो पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में ट्रांजिट करेंगे। पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र भी वर के साथ कनेक्टेड नक्षत्र है, तो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा वर्बल आर्ग्यूमेंट्स इस वक्त होंगे। तो आपको बहुत ही केयरफुली इस सिचुएशन को फिर हैंडल करना है, ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों को मेरे वीडियो एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Scorpio यानी Vrishchik है तो वीनस आपके सेकंड हाउस पर SAGITTARIUS साइन पर ट्रांजिट करेंगे विथ मार्स एंड मर्क्यूरी। तो सेकंड हाउस जो है वो हमारे फैमिली को रिप्रेजेंट करता है, स्पीच को रिप्रेजेंट करता है कि किस तरह से हम लोग बात करते हैं। सेकंड हाउस हमारा रिसोर्सेस है, सेकंड हाउस जो है वो हमारा सेविंग्स है, ठीक है, फूड हैबिट है। तो इधर क्या होगा, आप लोग बहुत ज़्यादा कंफर्ट आप लोग सीख करेंगे, यानी कोई भी काम करेंगे वहाँ पर कितना आपको कंफर्टेबल, आप लोग कितना कंफर्टेबल हो उस काम में, कितना अच्छा आपको वहाँ से आपको मतलब कितना कंफर्ट मिल रहा है, कितना कन्वीनियंसेस आपको मिल रहा है, इन सब चीज़ों के ऊपर आप लोग बहुत ज़्यादा ध्यान देंगे। एट द सेम टाइम अगर आप लोग अपने कम्युनिकेशन को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो और आपका स्पीच, आपका कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा आपके करियर में इंपॉर्टेंस रखता है, तो डेफिनेटली ये टाइम आपके लिए बहुत अच्छा है। अगर आप लोग मनी मैनेजर्स हो, अकाउंटेंट हो, टैक्स रिलेटेड काम करते हो, आप लोग मनी मैनेजर्स हो, आप लोग किसी और के लिए पैसा इन्वेस्ट करते हो या फिर खुद किसी और के बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करते हो, या फिर नेचुरली आप लोग बैंकिंग में काम करते हो, बैंक, बैंक में काम करते हो, आप लोग इंश्योरेंस पॉलिसीज इंडस्ट्री में काम करते हो, तो डेफिनेटली ये टाइम आप लोगों के लिए अच्छा है। आप लोग ऑकल्ट एंड मिस्टिकल नॉलेज में भी अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो भी ये टाइम आप लोगों के लिए अच्छा है। आप लोग इस टाइप का जो भी एडुकेशन है उस वो अगर आप लोग पढ़ाई करना चाहते हो, हायर, हायर स्टडीज़ करना चाहते हो, ये टाइम अच्छा है, ठीक है। बट यहाँ पर क्या होगा, देखो आप लोग अपने कंफर्ट के लिए, अपने कन्वीनियंसेस के लिए काफ़ी ज़्यादा खर्चा कर सकते हो, तो यहाँ पर आपको थोड़ा केयरफुल होना है, ओके। और आ, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ आपका आइदर रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा और ना तो आपके फैमिली मेम्बर्स के साथ आपका प्रॉब्लम हो सकता है, झगड़ा हो सकता है, स्पेसिफिकली किसी लेडी के साथ आपका प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि वीनस देखो SAGITTARIUS साइन पर ना मूल, मूला नक्षत्र में ट्रांजिट करेंगे, ओके।
तो मूला नक्षत्र जो है naturally Venus I mean Mula नक्षत्र केतु द्वारा रूल्ड एक नक्षत्र है। तो केतु इटसेल्फ डिटैचमेंट को रिप्रेजेंट करता है, डीप रूटेड कम्युनिकेशन को रिप्रेजेंट करता है, but at the same time Mula nakshatra जो है वो अपरूटमेंट को रिप्रेजेंट करता है। मूला एक बहुत ही उग्र नक्षत्र है। On the other hand Mercury and Mars का कम्युनिकेशन आई मीन कंजंक्शन जो है वो लाइक एक क्षत्रिय योगा बनाता है, तो वहाँ पर वर्बल आर्ग्यूमेंट होने के चांसेस है। तो आपको थोड़ा अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ कैसे बात करना है, कैसे कम्युनिकेट करना है, थोड़ा आपको डिप्लोमेटिकली चीज़ों को हैंडल करना है। ओके, बाकी देखो मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम होगा, क्योंकि ऑब्वियसली जुपिटर का भी एस्पेक्ट इस वक्त आपके SAGITTARIUS साइन पर है, तो जुपिटर कोशिश करेंगे कि आ, बहुत बड़ा कुछ प्रॉब्लम ना हो और जो भी प्रॉब्लम है थोड़ा छोटे छोटा मोटा उसमें से निकल जाए, ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों को मेरे Video एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्ना यानी असेंडेंट SAGITTARIUS यानी Dhanu है, तो वीनस आपके लग्ना पर ट्रांजिट कर रहे हैं विथ मार्स एंड मर्क्यूरी। तो ऑब्वियसली जुपिटर का भी दृष्टि इस वक्त आपके SAGITTARIUS साइन पर है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप लोग पढ़ाई करते हो या फिर अगर आप लोग बिजनेस में हो, डेफिनेटली ये टाइम बहुत ज़्यादा अच्छा है। किसी भी प्रकार के अगर स्पिरिचुअल फील्ड में आप लोग हो, जैसे योगा इंस्ट्रक्टर, मेडि-, मेडिटेशन इंस्ट्रक्शन देते हो आप लोग, आप लोग रिलीजियस स्टडीज़ करते हो, उसके ऊपर रिसर्च करते हो, या फिर किसी ना किसी तरह से आप लोग सोशल मीडिया पर्सनालिटी हो जहाँ पर आप लोग रिलीजन के ऊपर आप लोग डिस्कस करते हो, आप लोग नेचुरली आप लोग कंसल्टेंट हो, एडवाइज़र्स हो, आप लोग प्रोफेसर्स हो, आप लोग uh, मतलब इंपोर्ट एक्सपोर्ट रिलेटेड कोई बिजनेस करते हो या फिर इस टाइप के किसी भी फील्ड के साथ कनेक्टेड हो, डेफिनेटली ये बहुत ही अच्छा टाइम है आप लोगों के लिए। आप लोगों का जो, आप लोगों का जो पैशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, कम्युनिकेशन स्टाइल बहुत ज़्यादा डिप्लोमेटिक होगा, आ, वो अच्छा होगा, जो आपके बिजनेस को ग्रो करने में आपको हेल्प करेगा, क्लाइंट्स अट्रैक्शन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो अगर आप लोग मार्केटिंग करना चाहते हो तो डेफिनेटली ये टाइम बहुत अच्छा है। किसी और के बिजनेस के साथ आप लोग कोलाबोरेट करना चाहते हो, कोई पार्टनरशिप करना चाहते हो, बहुत ही अच्छा टाइम है। बट प्रॉब्लम यहाँ पर एक चीज़ आएगा कि क्योंकि देखो वीनस आपके लग्ना पर है और वीनस का दृष्टि, मार्स का दृष्टि, मर्क्यूरी का दृष्टि आपके सेवेंथ हाउस पर है, तो both you and your partner अगर एक दूसरे के साथ खुश नहीं हो तो इस वक्त ब्रेकअप्स होने के चांसेस। और सिमिलरली अगर आप लोग का पहले से ही कोई बिजनेस पार्टनर है, उनके साथ भी आपका कोई प्रॉब्लम है तो भी ब्रेकअप होने के चांसेस है। अब मैरिज के अंदर ब्रेकअप तो इस तरह से नहीं होता, इतना आसान नहीं होता। तो मैरिज के अंदर क्या होगा कि छोटे-मोटे आर्ग्यूमेंट्स होंगे। और अगर आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड, पर्यंतरदशा लॉर्ड आ, मतलब पॉजिटिव रिजल्ट की तरफ इंडिकेशन दे रहे हैं, खास करके रिलेशनशिप में। तो यहाँ पर क्या हो सकता है, देखो वीनस जब SAGITTARIUS साइन पर एंटर करेंगे तो वो मूला नक्षत्र में एंटर करेंगे। अभी मूला नक्षत्र का जो स्पिरिट एनिमल है, जो एक्चुअली जो एनिमल कनेक्टेड है मूला नक्षत्र के साथ है, वो है डॉग। अब हम लोगों को पता है कि डॉग बहुत ही ज़्यादा लॉयल होता है। तो जब भी वीनस मूला नक्षत्र में होता है ना, तो लाइक इंसान ऐसे टाइप के पार्टनर को अट्रैक्ट करता है जो बहुत ही ज़्यादा लॉयल होता है, कमिटेड होता है। बट क्योंकि मूला नक्षत्र का जो बेस है वो बहुत, एक मूला नक्षत्र एक बहुत ही उग्र नक्षत्र है, तो उन लोगों का जो पार्टनर होता है ना, लाइक वो लोग बहुत ज़्यादा उग्र होता है, मतलब आप उनके मूड को समझ नहीं पाओगे। एक टाइम पे वो लोग बहुत ज़्यादा स्वीटली बात कर, बात करेंगे, दूसरे ही टाइम पे वो, वो लोग मतलब बहुत ज़्यादा गुस्सा करेंगे आपके ऊपर। आपने कुछ किया होगा बट नेचुरली शायद इंसान उतना गुस्सा नहीं करता है, पर क्योंकि उसका नेचर उग्र है तो वो मतलब वो रफनेस निकल के आता है। तो अगर मान लो कि आपका पार्टनर कमिटेड होना चाहता है आपसे और आपको बोल रहा है कि आप कमिटमेंट दो मुझे, हायर लेवल पे हमारा जो रिलेशनशिप है वो नेक्स्ट लेवल पे आप हम लोग लेके जाना चाहते हैं, पर आपका कोई प्रॉब्लम है या फिर वाइस वर्सा अगर कुछ भी है, तो यहाँ पर क्या होगा कि आप लोग बहुत ही डीप थिंकिंग करेंगे, शायद बहुत ही डीप लेवल पे कम्युनिकेशन भी होगा। और अगर कोई रास्ता नहीं निकला, अगर आप, आप, आप और नहीं तो आपके पार्टनर दोनों में से कोई एक कमिटेड नहीं हो पाया ठीक से, तब ये जो रिलेशनशिप है वो अपरूट होगा। अदरवाइज ये रिलेशनशिप और ज़्यादा गहरा होगा और ज़्यादा कमिटेड होगा। तो यहाँ पर कम्प्लीटली वो डिपेंड कर रहा है कि आप लोग किस टाइप का एक्शन ले रहे हो अपने रिलेशनशिप में, ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Capricorn यानी Makar है तो वीनस आपके ट्वेल्थ हाउस SAGITTARIUS साइन पर ट्रांजिट कर रहे हैं with Mars and Mercury. Obviously Jupiter का भी दृष्टि है यहाँ पर आपके SAGITTARIUS साइन पर, तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव इंडिकेशन है। तो देखो ट्वेल्थ हाउस जो है वो हमारे सबकॉन्शियस माइंड को रिप्रेजेंट करता है, ट्वेल्थ हाउस फॉरेन ट्रैवल को रिप्रेजेंट करता है एंड वीनस आपके टेंथ हाउस के रूलर है एंड आपके फिफ्थ हाउस के रूलर है। तो इधर क्या होगा कि फर्स्ट ऑफ ऑल आप अगर पढ़ाई के लिए किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पर ट्रैवलिंग करना चाहते हो तो आप लोग कर सकते हो। अगर आप लोग बिजनेस करते हो या फिर आप, अगर आप लोग के नेचुरली कोई एक ऐसा जॉब करते हो जहाँ पर मतलब मान लो कि आप लोग किसी एमएनसी कंपनी में जॉब करते हो तो वो लोग भी आपको किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस यानी अब्रॉड ट्रैवल पे भेज सकते हैं, ऑब्वियसली जॉब रिलेटेड पर्पस के लिए।
और नहीं तो आप, अगर आप लोग खुद भी बिजनेस करते हो तो उसके लिए भी आप लोगों को फॉरेन ट्रैवल करना पड़ सकता है। अभी देखो फॉरेन ट्रैवल हर कोई नहीं करेगा, क्योंकि फॉरेन ट्रैवल के लिए आपके हॉरोस्कोप में प्रॉपर योगा, प्रॉपर कॉम्बिनेशन होना चाहिए, अलॉन्ग विथ आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड, पर्यंतरदशा लॉर्ड के तरफ से भी उसका इंडिकेशन होना चाहिए। तो इस सिचुएशन में क्या हो सकता है कि आपको किसी एमएनसी कंपनी के तरफ से जॉब ऑफर आ सकता है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आप लोग इंडिया में बैठ के काम करते हो बट किसी फॉरेन कंपनी के लिए आप लोग काम करते हो जिसका पूरा जो मेन बेस है वो अब्रॉड किसी प्लेस पे है, बट आप लोग इंडिया में बैठकर काम कर रहे हो, आपका जो टीम मेंबर्स है वो भी किसी और कंट्री से बिलोंग करता है, तो आप लोग रिमोटली अपने आ, मतलब किसी घर में से आप लोग काम करते हो, तो ऐसे सिचुएशंस भी हो सकता है। और नहीं तो क्या होगा कि एमएनसी कंपनी से आपको जॉब ऑफर आ सकता है। मान लो इससे पहले आप लोग मतलब डोमेस्टिक किसी कंपनी के लिए काम करते थे, अभी आप लोग इंटरनेशनल कंपनी के लिए काम करोगे। अगर बिजनेस करते हो तो इंटरनेशनल क्लाइंट्स इस वक्त आपके पास आ सकता है, और नहीं तो किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस से प्लेस में आप लोग ट्रैवल करना पड़ेगा आप लोगों को, तो ऐसा सिनेरियोज इस वक्त आ सकता है। और देखिए क्योंकि मार्स आपके ट्वेल्थ हाउस में है वीनस के साथ, तो यहाँ पर क्या होगा, मार्स, मर्क्यूरी एंड वीनस बहुत ही बहुत ही पैशनेट कंजंक्शन होता है। जुपिटर का काम है किसी भी प्लैनेट का कोई भी जो मान लो आ, क्या बोलते हैं उसका जो भी सिग्निफिकेंस है उसको और ज़्यादा बड़ा कर देना, एम्पलीफाई करना। तो इधर आपके अंदर सेक्सुअल प्लेजर का जो टेंडेंसी होगा वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, पैशन रोमांस बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। तो ये एक पॉजिटिव इन्फ्लुएंस है, but at the same time आपको मतलब एट द सेम टाइम क्या होगा कि देखो वीनस क्योंकि मूला नक्षत्र में ट्रांजिट कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप लोग ना मोर देन फिजिकल कनेक्शन आप लोग मतलब स्पिरिचुअल कनेक्शन ढूंढने की कोशिश करेंगे, आप लोग मेंटल कनेक्शन ढूंढने की कोशिश करेंगे कि आप लोग कितना ज़्यादा कंपैटिबल हो। तो वो चीज़ आप लोग स्पिरिचुअली आप लोग बात करेंगे बहुत ज़्यादा, आप लोग मतलब हायर लेवल पर कमिटमेंट चाहोगे, ठीक है। तो ये सब टेंडेंसी इस वक्त आ सकता है। अभी मान लो आप या फिर आपके पार्टनर में से कोई एक अगर ठीक से कमिटमेंट नहीं शो कर रहा है या फिर कमिटमेंट नहीं दे पा रहा है, तो यहाँ पर रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स होंगे, क्योंकि इन तीनों प्लैनेट का जो कंबाइंड दृष्टि है वो आपके सिक्स्थ हाउस में पड़ रहा है, जो कि आर्ग्यूमेंट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो इधर ये सब प्रॉब्लम्स हो सकता है, बट ओवरऑल आपके हेल्थ में इम्प्रूवमेंट आ सकता है, आपके daily work life, daily work routine में इम्प्रूवमेंट आ सकता है, क्योंकि इन तीनों प्लैनेट का कॉम्बाइंड दृष्टि आपके सिक्स्थ हाउस में है। एंड uh, क्योंकि देखो माँ मतलब मार्स एक बहुत ही सोल्जर लाइक प्लैनेट है, मार्स सोल्जर है एक्चुअली, ठीक है। वीनस जो है वो दैत्य गुरु है, वो डिप्लोमेसी को रिप्रेजेंट करते हैं। मर्क्यूरी कम्युनिकेशन है, हमारा इंटेलिजेंस है, मार्स एक्चुअली लॉजिक है। तो यहाँ पर लॉजिकली आप लोग अपने एनिमीज़ को डिफीट कर सकते हो। मान लो कि कोई है जो हमेशा आपको अपोज करता है आपके वर्क स्पेस में, तो इस वक्त आप लोग अपने इंटेलिजेंस के इंटेलिजेंस को यूज़ करके, अपने कम्युनिकेशन, अपने डिप्लोमेसी को यूज़ करके उन लोगों को स्टॉप कर सकते हो।
ठीक है। तो देखो ओवरऑल आप लोगों के लिए अच्छा ही है टाइमिंग, बस आपको मतलब अपने रिलेशनशिप में थोड़ा कमिटमेंट दिखाना पड़ेगा, ठीक है, अदरवाइज प्रॉब्लम होने के चांसेस है। तो आई होप कि आप लोगों को मेरे Video एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Aquarius यानी Kumbha है तो वीनस आप लोगों के लिए आपके इलेवेंथ हाउस SAGITTARIUS साइन पर ट्रांजिट कर रहे हैं with Mars and Mercury. Obviously Jupiter का भी दृष्टि आपके इलेवेंथ हाउस पर वीनस, मार्स एंड मर्क्यूरी के ऊपर है। तो ये एक बहुत ही अच्छा कंजंक्शन है। यहाँ पर आपके प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल के साथ आपका कम्युनिकेशन, आपका रिलेशनशिप इंप्रूव करेगा। साथ ही में अगर आप लोग एडुकेशन, एडुकेशन, अ, में हो, आइदर आप लोग खुद टीचर्स हो और न तो आप लोग खुद स्टूडेंट हो, तो यहाँ पर एडुकेशनल अचीवमेंट मिल सकता है। रोमांस में ये टाइम अच्छा होगा क्योंकि आप लोगों का ओवरऑल पैशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा अपने रिलेशनशिप के तरफ। But on the other side क्या होगा कि क्योंकि वीनस जो है वो मूला नक्षत्र में ट्रांजिट करेंगे SAGITTARIUS साइन पर, तो अगर मान लो कि आप और न तो आपके पार्टनर दोनों एक दूसरे के साथ खुश नहीं हो, तो यहाँ पर डीपली आप लोग कम्युनिकेट करेंगे कि प्रॉब्लम क्या है और उसका सोल्यूशन निकालने की कोशिश करेंगे। बट अगर वो नहीं निकला कोई सोल्यूशन एंड स्टिल आप लोगों के बीच में कमिटमेंट ठीक से नहीं हो पा रहा है, आपका पार्टनर आपसे कमिटमेंट चाह रहा है पर आप किसी और वजह से आ, मतलब कमिटमेंट नहीं दे पा रहे हो, तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम होने के चांसेस है, ब्रेकअप्स होने के चांसेस है। बट ब्रेकअप होगा नहीं होगा वो कम्प्लीटली आपके चार्ट के ऊपर डिपेंड करेगा। अभी अगर आपका बच्चा भी पढ़ाई में है, एडुकेशनल फील्ड में है, तो उनका, उनको भी एडुकेशनल कोई सक्सेस इस वक्त मिल सकता है। आपका प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल इस वक्त बड़ा होगा, ओवरऑल गेन्स एंड अचीवमेंट ज़्यादा होने के इस वक्त चांसेस है। बट अगर आप लोगों ने अपने ईगो को, अपने गुस्से को काबू में नहीं रखा और डिप्लोमेटिक अप्रोच अगर नहीं लिया, तो आपके प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल के साथ कुछ आपका वर्बल आर्ग्यूमेंट भी हो सकता है, खास करके अगर कोई फीमेल इंसान है तो उनके साथ ज़्यादा होगा। ओके, क्योंकि वीनस फर्स्ट मूला नक्षत्र में जाएंगे, उसके बाद पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में जाएंगे। अभी पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र दोनों ही वॉर ओरिएंटेड नक्षत्र है। ओके, और मूला नक्षत्र नेचुरली मैंने कहा कि वो मतलब अपरूटमेंट को रिप्रेजेंट करता है। मूला नक्षत्र बहुत ही उग्र नक्षत्र है, बट मूला नक्षत्र के साथ जो, जो एनिमल कनेक्टेड है वो है डॉग, तो वो लोग बहुत लॉयल भी होते हैं, इसीलिए आपसे कमिटमेंट चाहते हैं। ओके, अदरवाइज एक इंसान देखो पूरा लॉयल है नहीं है वो तो पूरा इंसान का पूरा ओवरऑल चार्ट एनालाइज करके ही हम लोग बता सकते हैं, बट ये एक मतलब वन ऑफ द मतलब क्लू है एक पजल का, ठीक है। तो अगर आप लोगों को अपना पैसा कहीं पर इन्वेस्ट करना है तो आप लोग इन्वेस्ट कर सकते हो, बट थोड़ा सोच समझ करके इन्वेस्ट करो, क्योंकि ये एक जनरलाइज प्रेडिक्शन Video है, तो इसको सिर्फ as a guide, general guidance आप लोग मान के चलिए।
ओके, तो आई होप कि आप लोगों को मेरे Video एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Pisces यानी Meen है तो देखिए वीनस आपके आपके टेंथ हाउस SAGITTARIUS साइन पर ट्रांजिट कर रहे हैं with Mars and Mercury. Obviously Jupiter का भी दृष्टि इस वक्त है आपके टेंथ हाउस पर। तो देखिए ये एक बहुत ही पॉजिटिव टाइम है जहाँ पर आपका कंप्लीट फोकस आपके करियर पे होगा। अगर आप अपने नो मैटर कि आप लोग आर्ट्स में हो, मीडिया पे हो, क्रिएटिविटी फील्ड में हो, आप लोग टेक्निकल फील्ड में हो, आप लोग कंसल्टिंग में हो, एडवाइजिंग में हो, नो मैटर कि किसी भी फील्ड में आप लोग हो, चाहे आप लोग जॉब करते हो, चाहे आप लोग बिजनेस करते हो, ये एक बहुत ही अच्छा टाइम है जहाँ पर आपको अपने प्रोफेशन में अगर आप लोगों ने प्रॉपर मतलब एक्शन लिया तो सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ ग्रोथ इस वक्त आपको मिलेगा। ओके, अभी ये जो ग्रोथ होगा वो सडनली आपको मिलेगा क्योंकि वीनस आपके एट्थ हाउस के रूलर है, वो टेंथ हाउस पे है। अगर आप अपना प्रोफेशन चेंज करना चाहते हो, ये टाइम आपको वो चेंज दे सकता है, इसके अंदर वो पोटेंशियलिटी है, बट आपको सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ लाइक क्या बोलते हैं एफर्ट आपको अपने करियर में इस वक्त आपको डालना पड़ेगा क्योंकि वीनस आपके थर्ड हाउस के भी रूलर है जो एफर्ट को रिप्रेजेंट करता है। अगर आप लोगों ने सब कुछ प्रॉपर प्लानिंग किया, प्रॉपर एफर्ट दिया और प्रॉपर प्रॉपरली आप लोग काम कर रहे हो स्टेप बाय स्टेप, बहुत अच्छा टाइम है करियर के लिए, बहुत अच्छा टाइम है। नॉट ओनली फॉर करियर, अगर आप लोग कोई एसेट खरीदना चाहते हो तो भी अच्छा टाइम है, बट स्टिल क्योंकि ये एक जनरलाइज प्रेडिक्शन Video है तो कुछ भी आप लोग नया काम करना चाहते हो, कोई भी करियर चेंज करना चाहते हो, या फिर आप लोग कोई भी पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो कहीं पर कोई एसेट खरीदने के लिए, तो इन सभी चीज़ों के लिए प्लीज़ प्रॉपर इन्फॉर्मेशन गैदर कीजिए, प्रॉपरली सोच लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद ही कीजिए। हाउएवर अगर मैं जनरलाइज्ड वे में कहूँ तो ट्रांजिट के हिसाब से ये टाइम बहुत अच्छा है। ओके, आप लोगों को बहुत अच्छा सपोर्ट मिलेगा। रिलेशनशिप में देखो आ, ये क्योंकि वीनस नेचुरली रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट करता है, तो करियर के अंदर जो आपका प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल होगा, हो सकता है कि आप लोग काफ़ी सारे फीमेल क्लाइंट्स को इस वक्त आप लोग अट्रैक्ट करेंगे जो लोग लॉयल होंगे, बट क्या होगा कि उन उनके अंदर कुछ कुछ सफरिंग्स होगा, ठीक है। वो लोग स्पिरिचुअल होंगे, लॉयल होंगे, बट उनके अंदर एक उग्र एक टेंडेंसी होगा इस वक्त, क्योंकि वीनस मूला नक्षत्र में ट्रांजिट करेंगे। मूला जो है एक केतु द्वारा रूल्ड एक नक्षत्र है, तो डेफिनेटली स्पिरिचुअलिटी कनेक्टेड है, but at the same time मूला बहुत ही डीप रूटेड कम्युनिकेशन को रिप्रेजेंट करता है, तो बहुत ही डीप कम्युनिकेशन होगा। मूला नक्षत्र के साथ डॉग कनेक्टेड है, तो डेफिनेटली डॉग एक लॉयल लॉयल होता है डॉग, तो एक लॉयल्टी कनेक्टेड है मूला नक्षत्र के साथ, बट मूला एक उग्र नक्षत्र है, तो जब भी मतलब इस टाइप के लोग जिनका भी हॉरोस्कोप में मूला बहुत ही ज़्यादा डोमिनेटिंग है, वो लोग लॉयल होते हैं, कमिटेड होते हैं, बट क्या होता है ना कि वो लोग सडनली बहुत ज़्यादा मतलब गुस्सा कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा चिल्लाते हैं, तो इस वजह से काफ़ी लोग उनको गलत समझते हैं। तो आपका जो प्रोफेशनल सर्कल के अंदर, बिजनेस के अंदर, जॉब स्पेस के अंदर आप लोगों को ऐसे टाइप के लोग इस वक्त ज़्यादा मिलेंगे जो इस टाइप के होंगे, तो आपको थोड़ा समझना पड़ेगा। अदरवाइज़ मुझे नहीं लगता है कि रिलेशनशिप को ये ट्रांजिट बहुत ज़्यादा इफेक्ट करेगा, क्योंकि डेफिनेटली वीनस का सिर्फ एक ही एस्पेक्ट होता है कि वो सेवेंथ प्लेस में अपना दृष्टि डालते हैं। तो घर के अंदर आपको सिचुएशन को थोड़ा डिप्लोमेटिकली मैनेज करना है। ओके, तो आई होप कि आप लोगों को मेरे वीडियो एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर आप लोगों ने इस वीडियो का Transit Analysis पार्ट नहीं सुना है तो डेफिनेटली आप लोग सुन लीजिए, इसी वीडियो के शुरुआती पोर्शन में है, तो उसमें भी मैंने काफ़ी कुछ चीज़ें बहुत ही अच्छे से मैंने एक्सप्लेन किया है, तो आपको और ज़्यादा अच्छा इन्फॉर्मेशन मिलेगा इस ट्रांजिट रिलेटेड। ओके, तो आई होप कि आप लोगों को मेरे वीडियो एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you.